hi everyone, तो आज मैं बताऊंगी दो तरीकों से shakrkandi को भूनना, जो कि बहुत ही ईजी तरीका है, आपको बेहद पसंद आने वाला है ये वाला वीडियो। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। तो ये देखिए मैंने लिया है शकरकंदी, जिसको धो करके अच्छे से रख लिया है। अब मैं एक माइक्रोवेव प्लेट में रख लूँगी करीब चार शकरकंदी को। अब इसको माइक्रोवेव में फुल पावर पे चार से पाँच मिनट के लिए माइक्रोवेव कर देंगे। बस इतने में ही बढ़िया से पक जाएगा, इससे कम ही समय लगता है। तो दूसरा तरीका है जिसके पास माइक्रोवेव नहीं है उसके लिए काफ़ी इजी तरीका है। तो ये देखिए मैंने लिया है कढ़ाई में नमक, तो करीब मैंने आधा कटोरी नमक ले लिया है। नमक को अच्छे से फैला देंगे। तो अभी नमक ठंडा है तो मैं हाथ से कर रही हूँ।
तो नमक
को फैलाने के बाद इसके ऊपर से हम रख देंगे शकरकंदी को। तो मैंने करीब तीन शकरकंदी भूना है। आपको अगर ज़्यादा भूनना है तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, इसका कोई चक्कर नहीं है, आराम से भुन जाता है। तो बस गैस को मैंने चालू करके मीडियम फ्लेम पे इसको ढक करके रख दिया है। तो एक एक दो दो मिनट में बीच बीच में इसको चलाते रहिए, नहीं तो शकरकंदी जल भी सकता है, क्योंकि इसका छिलका पतला होता है तो बहुत जल्दी जलने लगता है। तो बस चार से पाँच मिनट ही लगेंगे, शकरकंदी बिल्कुल अच्छे से भुन के तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए मैं बीच बीच में इसको चलाती रहूँगी, तो आप भी इसको चलाते रहिए, नहीं तो जलना स्टार्ट हो जाता है। तो ये देखिए नीचे से थोड़ा थोड़ा इसका छिलका जलना स्टार्ट हो गया है, लगभग ये भुन चुका है, लेकिन मैं दो मिनट के लिए इसको थोड़ा और रखूँगी ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं माइक्रोवेव वाले का क्या हाल है। तो ये देखिए इसको निकाल लिया है मैंने। अब इसको चेक करती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, बहुत बढ़िया से भुनकर तैयार हो गया है। तो इसको हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, देखते हैं बढ़िया से हुआ है कि नहीं। तो ये देखिए मैंने तोड़ के देखा, ये बिल्कुल बढ़िया से पक गया है, भुन गया है। तो चार से पाँच मिनट हो गया। चलिए हम कढ़ाई वाला भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये भी अच्छे से हो गया है, बिल्कुल सॉफ्ट और क्रिस्पी भी है, काफ़ी ज़्यादा ये सौंधा सौंधा लगेगा, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट लगेगा। तो ये देखिए मैंने इसको एक चिमटे की मदद से बढ़िया से इसको निकाल लिया एक प्लेट में। तो अब इसको अच्छे से चेक कर लेते हैं, बहुत ही अच्छे से ये भी हो गया है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और छिलका भी थोड़ा थोड़ा जल गया है, तो इसका स्वाद काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो आप भी ज़रूर भूनिए इस तरीके से शकरकंदी को। तो अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।